हे एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर और आज हम बनाएँगे aalu ke pranthe। Aalu ke pranthe बनाने के लिए मैंने चार से पाँच आलू लिए हैं। इनको खूब अच्छी तरह से धो के बॉईल कर लिया है और बॉईल करने के बाद अब हम इनके छिलकों को उतार लेंगे। तो मैंने सारे आलू को छील के तैयार कर लिया है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो फिर मैंने लिया है घिया कस और इसकी मदद से सारे आलू को घिया कस कर लिया है। आप चाहें तो मैसर की सहायता से या, या हाथों की हेल्प से भी इनको मैश कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ सारे आलू को घिया कस किया है। तो हमारे आलू हो गए हैं घिया कस। तो अब डालेंगे हम इसमें खूब सारा हरा धनिया, बा-, बारीक कटी हुई प्याज और बारीक कटी हुई हरी मिर्च, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला पाउडर और नमक स्वादानुसार। ये सारी सामान डाल लेने के बाद अब आती है नींबू की बारी। मैंने लिया है एक नींबू और इसका रस निकाल लिया है। आप अगर नींबू नहीं डालना चाहते तो इसमें अमचूर पाउडर का भी यूज कर सकते हैं, पर मैं इनमें नींबू ही डालती हूँ। अब इनको हाथों की मदद से खूब अच्छी तरह मिक्सचर तैयार कर लेंगे। खूब अच्छी तरह इसको मिला लेंगे तो हमारा मिक्सचर बनके तैयार है आलू का। अब लिया है मैंने अलग बर्तन और ये सारा मिक्सचर अलग बर्तन में डाल लिया है। अब लिया है मैंने आटा और इस आटे का मैंने सॉफ्ट सा डो लगा लिया है। परांठों के लिए हमें सॉफ्ट सा ही डो लगाना पड़ता है। अगर हम टाइट आटा गूंदेंगे तो हमारे परांठे फट सकते हैं। तो हमारा आटे का डो भी तैयार हो गया है। तो अब आती है जी परांठे बनाने की बारी। तो मेरा तवा हो गया है गरम और मैंने ले ली है दो छोटी-छोटी लोइयाँ और इनको लिया है बेल छोटे साइज में ही। तो लोइयों को बेलने के बाद इस पे डालेंगे हम आलू का मिक्सचर जो हमने तैयार किया था। मैंने एक से डेढ़ चम्मच खूब भर भर के इसमें आलू का, आलू की स्टफिंग कर दी है। जब भी तो परांठा खाने में मज़ा आएगा ना, आलू भर भर के होगा तो इसमें। अब दूसरी जो लोई बेली थी ना हमने, वो इसके ऊपर रख देंगे और इसको अब दूसरी लोई मैंने इसके ऊपर रख दी है और इसको या तो आप बेलन की मदद से या फिर हाथों की मदद से इस परांठे को बढ़ा लेंगे। मैंने तो हाथों की मदद से ही इसको बड़ा कर लिया है और डाल दिया है तवे के ऊपर। अब इसको पलट कर इस पे लगाएँगे देसी घी और खूब इसको पलट पलट कर करारा होने तक सेक लेंगे। तो जी हमारा आलू का परांठा बन के तैयार है। तो मैंने इसके को सर्व किया है नींबू के अचार और आम के अचार के साथ। आप चाय में नाश्ते के साथ, शाम के नाश्ते के साथ कैसे भी सर्व कर सकते हैं, जैसा आपका मन करता है। तो आपको वीडियो मेरी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.